देखिए सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज की बात अब हम लोग कर लेते हैं। सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज भी आप इसको बोलते हैं, लेकिन अब आजकल इसको STI बोला जाता है। इसका मतलब सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन होता है। देखिए हम लोग इसको समझ लेते हैं, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन आप इसको बोल सकते हैं। तो ये जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन आप इसको बोल सकते हैं, आप इसको वेनरल डिसीज भी बोल सकते हैं, वेनरल डिसीजेस भी बोल सकते हैं, आप इसको पेल्विक इन्फेक्शन भी बोल सकते हैं, आप इसको जेनाइटल इन्फ-, जेनाइटल इन्फेक्शन भी बोल सकते हैं। इतने सारे नाम आपको आपकी किताब में भी देखने को मिलेंगे और ये सारे इंपॉर्टेंट है बच्चों, आपको ये सारे नाम यहाँ पे याद होना चाहिए। सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज, देखिए डिसीज कैसे ट्रांसफर यहाँ पे हो रही है, देखिए वेनरल डिसीज आपने इसको बोला, आपने इसको रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट इन्फेक्शन यहाँ पे बोला है, आपने, आ, इसको सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज या इन्फेक्शन भी बोला है। ये सारे, सारी टर्म्स जो है बच्चों ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपकी है, आप इसको याद रखिएगा, पूछी जा सकती है कैसे ये ट्रांसफ़र हुई है। तो ये जो ट्रांसफ़र हुई है, आ, ये कुछ ये सारी डिसीजेज है बच्चों। सबसे पहला तो क्लेमाइडियासिस है ना, chlamydiasis, gonorrhoea, syphilis, chancroid, genital herpes, genital warts, hepatitis B, AIDS और ट्राइकोमोनियासिस। ये सारी आपकी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन या डिसीज आप बच्चों बोल सकते हैं। देखिए इनके पीछे जो कॉजेटिव एजेंट्स हैं, देखिए क्लेमाइ-, क्लेमाइडियासिस के लिए यहाँ पे क्लेमाइडिया ट्रैकोमेटिस ऑर्गेनिज्म रिस्पॉन्सिबल है और ये एक तरह का क्या है, it is a kind of bacteria. ये क्या है बच्चों, it is a kind of bacteria. वैसे ही गोनेरिया के लिए गोनोकोकस, आप इसको, इसको गोनोकोकस भी बोला जाता है, तो gonococcus is responsible for that और ये भी एक तरह की बैक्टीरियल डिसीज है बच्चों, है ना। कैसे ट्रांसफर हुई है, जब भी फ्लूइड या फिर सेक्सुअल, किसी भी इन्फेक्टेड मेल या फीमेल के कांटेक्ट में कोई दूसरा पार्टनर वहां पे आएगा, then simply this disease will transfer from one person to the another. Syphilis जो है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ट्रेपोनेमा पैलिडियम के कारण आपको। फिर उसके बाद में कैनक्रोइड जो है, ये दोनों भी बैक्टीरियल डिसीजेज बच्चों, उसके बाद में जेनाइटल हर्पीस, देखिए जो जेनाइटल हर्पीस जो है, एक तो ये मैं इसको रेड से अंडरलाइन यहाँ पे कर देता हूँ, so you will be able to understand it. ये जो हर्पीस वायरस है बच्चों, उसके बाद में एड्स, ये सबसे खतरनाक आपके सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज के कैटेगरी में आपको आता हुआ दिखाई देता है। दूसरी सबसे बड़ी बात कि आज तक इनके लिए कोई भी ट्रीटमेंट जो है वो अभी तक खोजा नहीं जा सका। बाकी की सारी डिसीजेस जैसे कि यहाँ पर ये जेनाइटल वार्ट जो है, this is also because of a virus, ये भी एक वायरस के कारण होता है। लेकिन इसके लिए अगर अर्ली एजेस में इन सभी के लिए अर्ली एजेस में, अर्लियर फेज में अगर ये सभी डिसीज को आइडेंटिफाई कर लिया जाए, so these can be curable. लेकिन इसमें एड्स और हर्पीज के लिए बिल्कुल भी संभावना नहीं है कि वो ठीक हो सके, है ना। तो ये देखिए सारी आपकी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज हमने देखी। कुछ इन्फेक्शन जैसे कि हेपेटाइटिस बी, देखिए ये भी है, एचआईवी, और ये जो है ये कैसे आप जब भी इंजेक्शन लेते हैं निडल से, सर्जी-, सर्जरी के थ्रू, है ना, या बॉडी फ्लूइड के ट्रांसमिशन से किसी इन्फेक्टेड पर्सन से आपने ब्लड जो है वो आ, ले लिया है, रिसीव किया है, तो ये डिसीज जो है ये ट्रांसफर हो जाएगी। And this may also transfer from the mother to the foetus, है ना। इस तरह से ये डिसीज जो है वो यहाँ पे ट्रांसफर होते हुए देखने को मिलती है। इसमें हेपेटाइटिस बी, जेनाइटल हर्पीस और एचआईवी, ये जो इन्फेक्शन है इन डिसीज के लिए आ, आप बोल सकते हैं कि अभी तक कोई भी प्रॉपर ट्रीटमेंट जो है हमको देखने को नहीं मिला है। लेकिन फिर भी अर्लियर एजेस में अगर इनका पता लग जाए तो आपकी लाइफ फिर भी बचाई जा सकती है, लेकिन डेथ होगी इसके पीछे कोई भी श्योरिटी नहीं होती है। बस आपका लाइफ स्पैन जो है वो यहाँ पे कुछ मेडिसिन की मदद से इंक्रीज किया जा सकता है। Early symptom of the most of these minor and including itching. देखिए यहाँ पे सिम्टम्स क्या है, क्या क्या सिम्टम्स है, तो ईचिंग यहाँ पे होगी, है ना। These are what, these are the symptoms of the sexually transmitted infection. सबसे पहला तो ईचिंग हमको यहाँ पे होगी, कहाँ पे होगी, ये हो रही है सारे आपके प्राइवेट पार्ट्स में। ये आपको डिसीज आपको कहाँ देखने को मिलेगी, ये देखने को मिलेगी आपके प्राइवेट पार्ट्स में शुरुआत होगी और प्राइवेट पार्ट्स में आपको ईचिंग शुरू हो जाएगी सबसे पहला। उसके बाद में फ्लूइड डिस्चार्ज जो है वो यहां से शुरू होगा।
फ्लूइड डिस्चार्ज होता हुआ नजर आएगा। थोड़ा थोड़ा पेन यहाँ पे हो जाएगा, है ना, दर्द उसका हल्का हल्का दर्द, फिर बाद में ये बढ़ेगा भी। और उसके साथ में सबसे बड़ी चीज यहाँ पे स्वेलिंग जो है वो शुरुआती एजेस में हमको दिखाई देगी। अगर आपको आपके जेनाइटल पार्ट्स इस तरह का सिम्टम शो कर रहे हैं, मतलब you need a doctor, आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए और उसके लिए सही इलाज जो है वो यहाँ पे सर्च करना चाहिए। This can lead to the complications like pelvic inflammatory diseases. क्या है बच्चों? पेल्विक इंफ्लेमेटरी डिसीजेस, मतलब पेल्विक रीजन जो है वहां पे जलन आपको बहुत ज्यादा आपके जेनाइटल पार्ट्स में महसूस होगी, है ना, इन्फ्लेमेशन यहाँ पे आपको होगा। अब इसके कारण अबॉर्शन भी हो सकता है। देखिए अगर आपको इस तरह की डिसीज हुई है तो अबॉर्शन हो जाएगा, मतलब वही एमटीपी जो है वो ऑटोमेटिक हो जाएगा, है ना। फिर स्टिल बर्थ, देखिए ये जो है आप बोल सकते हैं कि जो डेड बेबी जो होता है, किसी अजीवित बच्चे का जन्म जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल सकता है, that will be called still birth. फिर उसके बाद में एक्टोपिक प्रेगनेंसी की बात आती है। ए, आ, ये एक्टोपिक प्रेगनेंसी क्या होती है मैं आपको यहाँ पे समझा देता हूँ। देखिए जब भी एम्ब्रियो यूटेरस में पहुंचता है तो वो एंडोमेट्रियम जो वहां पर लेयर है उस एंडोमेट्रियम में वो एक प्रॉपर साइट पे जाके इम्प्लांट हो जाता है। अगर वो वहां पर सही जगह इम्प्लांट नहीं होता है, कहीं ऊपर या कहीं नीचे की तरफ हो जाता है या ज्यादा ही ऊपर अगर वो अटैच हो जाता है, so that implantation will be called, that pregnancy can be called ectopic pregnancy, है ना। तो ये भी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज के कारण हो सकता है। सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज के कारण अ पर्सन में लूज इट्स फर्टिलिटी ऑल्सो, है ना, मतलब इनफर्टिलिटी जो है वो भी इसके कारण हो सकती है। यहाँ तक कि कैंसर भी उन पार्ट्स में हमको देखने को मिल सकता है, किनके कारण? सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज में। और पूरी तरह से you can say कि लाइफ जो है उसके बाद पूरी तरह से खत्म ही हो जानी है, है ना। तो ये आपको चीजें यहाँ पे समझ में आई किस तरह से हम इन, इन बीमारियों से बच सकते हैं। Avoid sex with the unknown partners, है ना, या फिर मल्टीपल पार्टनर्स के अगर कांटेक्ट में अगर आप आते हैं so you will have to avoid it. Always use condom, During the coitus. यहाँ मेल और फीमेल के लिए मैंने आपको पहले भी बताया था कि फीमेल के लिए फेमडोम और मेल्स के लिए condom, that will be beneficial. यहाँ पे सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज को रोकने के लिए सबसे ज़्यादा इफेक्टिव ये है, प्रेगनेंसी को तो रोकता ही है। इन केस ऑफ डाउट, अगर आपको ऐसा लगता है कि थोड़ा भी आपको इस तरह के सिम्टम अगर आपकी बॉडी में देखने को मिल रहे हैं, so directly will have to the, uh, go to the qualified doctor, उससे आप संपर्क कीजिए, डॉक्टर से संपर्क कीजिए and you will get a better treatment for that, है ना। तो ये यहाँ पर सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज की बात हम लोगों ने पूरी की है।